आज हम इस वीडियो में वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर के बहुत सारे चीज़ों को कवर करने वाले हैं और अगर आपके पास पेशेंस है, सीखने की क्षमता है, तो इस वीडियो को देखिए। मे बी थोड़ा सा लंबा हो सकता है वीडियो, थोड़ा डिटेल में जाएंगे, अच्छे से समझेंगे, क्योंकि हम यहाँ पढ़ाई कर रहे हैं, कॉमेडी शो नहीं देख रहे हैं, तो बिल्कुल टाइम लगेगा। कहीं कहीं आपको इस वीडियो में ऐसा लग सकता है कि आप बोर फील कर रहे हैं, लेकिन बेयर कीजिएगा, क्योंकि कुछ चीज़ों को सीखने के लिए आपको बोर होना पड़ता है। और ये तो वीडियो के बाद डिसाइड कीजिएगा कि आपको समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है। मेरा शर्त यह है कि आप पूरी वीडियो को देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले इस वीडियो के बारे में जान लेते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हम कवर करने वाले हैं डब्ल्यू बी एस के रिलेटेड, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि डब्ल्यू बी एस होता क्या है, फिर बात करेंगे कि डब्ल्यू बी एस का गोल क्या है, क्यों डब्ल्यू बी एस को हमें पढ़ना है और क्यों W B S project management के अंदर यूज होता है। फिर हम उसके कुछ एलिमेंट्स के बारे में जानेंगे और उसके बाद of course characteristics of W B S पढ़ेंगे। और ये सब पढ़ने के बाद अब हमें चाहिए होगा एग्जाम्पल जिससे हम समझ पाएँ डब्ल्यू बी एस को। और जब सब कुछ समझ जाए तो हमें ये एक रास्ता चाहिए कि हम इसको प्रेजेंट कैसे करें, और वो भी हम इस वीडियो में कवर कर लेंगे। तो दोस्तों बिना देर के अपने वीडियो को शुरू करते हैं। बात करते हैं सबसे पहले कि डब्ल्यू बी एस होता क्या है। तो डब्ल्यू बी एस का फुल फॉर्म होता है वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर। और वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर एक मेथड है, एक जरिया है, एक तरीका है किसी भी कॉम्प्लेक्स यानी कि कठिन और मल्टी स्टेप जिसमें बहुत सारे स्टेप हैं वैसे प्रोजेक्ट को पूरा करने का, ठीक है। और ऐसा भी बोल सकते हैं कि ये एक तरीका है जिससे हम बहुत सारे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स को अलग-अलग टुकड़ों में डिवाइड करके उसको पूरा कर सकते हैं ताकि चीज़ें फास्टर और काफ़ी इफिशियंट तरीके से पूरा हो सके, ठीक है। जब भी आप किसी चीज़ को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट देते हैं तो उसको मैनेज करना काफ़ी आसान हो जाता है। ठीक वैसा ही प्रोजेक्ट के साथ होता है। प्रोजेक्ट को जब हम बहुत सारे टुकड़ों में, बहुत सारे काम में बांट देते हैं, उसके अलग-अलग चीज़ होते हैं, वो कैसे होते हैं ये हम आगे जानने वाले हैं। लेकिन उसको जब अलग-अलग भाग में बांटते हैं तो उसको मैनेज करना आसान हो जाता है और उस पर फास्टर काम होता है, एफिशिएंटली काम होता है, ठीक है। अब बात करते हैं क्या गोल है डब्ल्यू बी एस का, क्यों डब्ल्यू बी एस को प्रोजेक्ट के अंदर यूज किया जाता है। डब्ल्यू बी एस का जो मेन मकसद होता है वो यही होता है कि बड़े-बड़े प्रोजेक्ट को कैसे बहुत ही ज़्यादा मैनेजेबल बनाया जाए। आज भी क्या है दोस्तों, आप रिपोर्ट्स पढ़िए जाके गूगल और इंटरनेट पे, बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट हैं और बहुत कम रेशियो है जिसमें हम प्रोजेक्ट को सक्सेसफुली डिलीवर कर पाते हैं। और ये हम अगले कुछ वीडियोस में जान जाएंगे वो क्या रेशियोज हैं, पर अभी इस टॉपिक के बारे में हम बात नहीं करने वाले। अभी हम गोल ऑफ डब्ल्यू बी एस पढ़ रहे हैं तो सिर्फ इस पर कॉन्सेंट्रेट करते हैं। डब्ल्यू बी एस की मदद से जब कोई प्रोजेक्ट को हम अलग-अलग टुकड़ों में बांट देते हैं, डिवाइड करते हैं छोटे-छोटे टुकड़ों में, छोटे-छोटे वर्क में, तो क्या होता है कि हम अलग-अलग टीम को उस पर असाइन कर देते हैं और हर टीम अपना काम कर रही होती है उस काम पे। चूंकि काम छोटा हो गया है और उसके लिए एक टीम है, फिर दूसरा काम है, मान लीजिए कि आपने किसी काम को पांच भागों में बांटा, पांच भागों को एक एक टीम असाइन कर दिया, तो पांच टीम हुए आपके पास। अब वो उस पर काम कर रहे हैं तो साथ ही पांचों टीम काम कर रही है उस पर, तो फास्टर काम भी होगा और काफ़ी एफिशिएंटली होगा, ठीक है। और इससे क्या होता है कि आपकी जो टीम है, आपके जो रिसोर्सेस हैं, उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है, इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। और Project Management भी काफ़ी ईजी हो जाता है डब्ल्यू बी एस की मदद से। खैर, Project Management अगर आप पढ़ रहे हैं तो अभी बहुत कुछ सीखना है, और जब आप बहुत कुछ सीख जाएंगे तो आपको ये सब चीज़ें बहुत छोटी लगेंगी। तो मैं अपनी तरफ से बहुत कोशिश कर रहा हूँ कि आपको डब्ल्यू बी एस पूरी तरह समझ में आ जाए, और समझ में आ जाए तो प्लीज़ यार कमेंट कर देना, नहीं भी आए तो अपना डाउट कमेंट करना और बताना कि क्या चीज़ आपको समझ में नहीं आया। आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं कि वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर के अंदर वो कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं जिनको हमें जानना है और क्यों जानना है, ये भी हम डिसाइड करेंगे। सो वर्क ब्रेकडाउन को हम पीस ऑफ वर्क बोल सकते हैं। तो देखिए, वर्क ब्रेकडाउन के अंदर चार एलिमेंट होते हैं, प्रोग्राम, टास्क, वर्क पैकेज और वर्क यूनिट। अलग-अलग लोग इसको अलग-अलग तरीके से डिफाइन करते हैं। मैंने यहाँ पे program, task, work package, work unit की तरह से डिफाइन करा है। कुछ लोग इसे फेज और डिलीवरेबल, वर्क पैकेज, एक्टिविटीज इस तरह से डिवाइड करते हैं। हम दोनों देख लेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल में मैं आपको फेजेस, वर्क पैकेज, एक्टिविटीज बता दूंगा, और यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ प्रोग्राम, टास्क, वर्क पैकेज और वर्क यूनिट के बारे में, ठीक है। प्रोग्राम क्या होता है? तो मान लीजिए कि कोई प्रोजेक्ट है, जब आप उसको तोड़ते हैं तो तोड़ने के बाद जो चीज बनता है वो होता है प्रोग्राम, ठीक है। प्रोग्राम को अगर आप तोड़ेंगे तो मान लीजिए कि एक बड़ा सा प्रोजेक्ट है, उसको हमने तोड़ दिया, हमने उसको चार भागों में तोड़ा तो चार प्रोग्राम अलग-अलग बनेंगे। हमने अब एक एक प्रोग्राम को तोड़ना चालू किया, उस प्रोग्राम को हमने दो हिस्सों में बांटा तो टास्क बनेगा। वो देखिए स्टेप्स और केस, ये सारी चीजें प्रोजेक्ट मैनेजर डिफाइन करता है और वो सिचुएशन पे डिपेंड करता है कि एक टास्क होंगे, दो टास्क होंगे, तीन टास्क होंगे, चार टास्क होंगे, एक प्रोजेक्ट को कितने भागों में डिवाइड होगा, ये सारी चीजें बाद की बात है, ठीक है। मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ कि प्रोग्राम को आप, आई मीन प्रोजेक्ट को आप तोड़ोगे तो प्रोग्राम में डिवाइड होगा, प्रोग्राम को जब आप तोड़ोगे तो वो टास्क में डिवाइड होगा, और टास्क को जब तोड़ोगे तो वर्क पैकेज में डिवाइड होगा, और वर्क पैकेज को तोड़ोगे तो वर्क यूनिट में होगा, ठीक है। अब ये प्रोग्राम क्या होता है? प्रोग्राम का मतलब कि लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स, ठीक है, जिसमें कुछ ऑब्जेक्टिव होता है जो जिनके सीरीज को अगर मिलाया जाए तो उससे एक प्रोजेक्ट बनता है या सब प्रोजेक्ट बनता है, ठीक है। प्रोजेक्ट को हम सब प्रोजेक्ट में तोड़ के उसके बाद program, task, work package, work unit में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। ये एक हायरार्की होता है ना, वैसा होता है। एग्जाम्पल अप साइड में जो इमेज देख रहे हैं, ठीक ऐसा हम पहले एक प्रोजेक्ट को उसके सब प्रोजेक्ट में तोड़ सकते हैं, या फिर केस ऐसा है कि प्रोजेक्ट को तोड़ने के बाद उसमें से बहुत सारे प्रोग्राम निकलेंगे, प्रोग्राम को तोड़ने के बाद उसमें से बहुत सारे टास्क निकलेंगे, अलग-अलग टास्क होंगे, अलग-अलग स्टेजेस होंगे। उन टास्क को हम तोड़ेंगे वर्क पैकेजेस के अंदर, और वर्क पैकेजेस को हम तोड़ देंगे वर्क यूनिट्स के अंदर, और एक एक टीम असाइन कर देंगे, तो वर्क यूनिट को मैनेज करना आसान हो जाएगा। और जैसे ही हम, हम वर्क यूनिट पे काम करेंगे, मान लीजिए कि वर्क यूनिट को हमने तीन हिस्सों में तोड़ा है, तो तीनों वर्क यूनिट पे अगर एक तीन टीम काम कर रही है तो अपने आप वर्क पैकेज का जो एम्बिशन है, जो वर्क पैकेज है वो पूरा हो जाएगा, क्योंकि ये तीन पूरे हुए तो वर्क पैकेज पूरा हुआ। ठीक वैसे ही वर्क पैकेज जितने तरीकों में डिवाइड हुए हैं, जितने नंबर्स में डिवाइड हुए हैं, जब वर्क पैकेज तीनों पूरा होंगे तो टास्क पूरा होगा, और जैसे ही टास्क सारे पूरे हो जाएंगे तो प्रोग्राम पूरा होगा, और सारे प्रोग्राम पूरा होने का मतलब कि प्रोजेक्ट पूरा होगा, ठीक है, ऐसा होता है। बात करें टास्क के डेफिनेशन की, तो इसको हम बोल सकते हैं कि एक आई I mean mean, पहचान वाला measurable activity identifiable and measurable activity इसको बोलते हैं, ठीक है, जो कि स्मॉल यूनिट क्रिएट करता है वर्क का, जो प्रोजेक्ट के रिलेटेड हो। वर्क पैकेज क्या होता है? तो प्रोजेक्ट टास्क का डिवीजन वर्क पैकेज कहलाता है। वर्क यूनिट क्या होता है? वर्क पैकेज का डिवीजन वर्क यूनिट कहलाता है। और आपको हायरार्की देख के समझ में आ गया होगा कि मैं कहना क्या चाहता हूँ, ठीक है। एक बार फिर मैं आपको इसका रिवीजन करा देता हूँ कि देखिए कोई प्रोजेक्ट है, उसको मैंने तोड़ा तो अलग अलग प्रोग्राम में वो डिवाइड होगा। हम एक ही बार सीधा वर्क यूनिट में उसको डिवाइड नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले उसको हमें प्रोग्राम में डिवाइड करना है, उस प्रोग्राम को अलग अलग टास्क में डिवाइड करना है, उस टास्क को, एक टास्क को हमें अलग अलग वर्क पैकेज में डिवाइड करना है, और ऐसे जितने भी टास्क हैं उन सभी को वर्क पैकेजेस में डिवाइड करेंगे। ठीक वैसे ही वर्क पैकेजेस को अलग अलग वर्क यूनिट में डिवाइड करेंगे, और जो अपना बॉटम लेवल होगा वो वर्क यूनिट होगा, ठीक है। यहाँ पे अब हम WBS के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो काफी इंपॉर्टेंट है, वो जान लेते हैं। PMI यानी कि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट, इसके द्वारा WBS को एक deliverable oriented hierarchical decomposition of the work to be executed by the project team to accomplish the project objectives and create the required deliverables ऐसा रिफर किया गया है। अब इसका हिंदी हम समझते हैं, ठीक है। डिलीवरेबल ओरिएंटेड यानी कि रिजल्ट ओरिएंटेड, सर्विस ओरिएंटेड, ठीक है। हायरार्किकल मतलब कि पेरेंट और चाइल्ड वाला रिलेशन जो मैंने आपको एग्जांपल में दिखाया था कि आप कोई चीज है उसको दो चीजों में डिवाइड करो। जैसे मान लीजिए कि आप दो भाई हैं तो आपके एक पापा हैं, आपके पापा से आप दो, अब आपके बच्चे होंगे, आपके भाई के बच्चे होंगे, तो ये एक हायरार्की तरह का है, ठीक है। हायरार्की क्या होता है नहीं आता है, जाके गूगल पे सर्च कर लो, समझ में आ जाएगा, ठीक है। उसका डीकम्पोजिशन यानी कि उसको अलग अलग तोड़ना, ठीक है। तो वर्क का हायरार्किकल डिकम्पोजिशन क्या होता है, वर्क का हायरार्किकल डिकम्पोजिशन क्या होता है, जो हमने अभी एग्जांपल में पढ़ा था कि उसको छोटे छोटे कामों में डिवाइड करना, ठीक है। कोई भी बड़ा वर्क है उसको छोटे छोटे काम में डिवाइड कर दो, छोटे छोटे वर्क में डिवाइड कर दो, तो वो होता है हायरार्किकल डिकम्पोजिशन, ठीक है। तो सर्विस ओरिएंटेड या रिजल्ट ओरिएंटेड या फिर deliverable oriented hierarchical decomposition of the work, किसी काम का hierarchical decomposition to be executed by the project team. और देखिए कोई भी काम कौन करेगा, प्रोजेक्ट टीम करेगी, ठीक है। और क्यों करेगी, ताकि प्रोजेक्ट के ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर पाए और रिक्वायर्ड डिलीवरेबल्स जो तय है कि ये चीज इससे निकलने वाला है, इस प्रोजेक्ट को पूरा करने के बाद ये रिजल्ट मिलेगा, ये प्रोडक्ट मिलेगा, उसको क्रिएट किया जा सके। सो, इसको अगर बहुत ही कम समय में आसान भाषा में बोलना हो तो ऐसा बोल सकते हैं कि वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर एक डिलीवरेबल ओरिएंटेड हायरार्किकल डिकम्पोजिशन है किसी काम का जो प्रोजेक्ट टीम के द्वारा अकॉम्प्लिश किया जाता है प्रोजेक्ट के ऑब्जेक्टिव्स को फाइंड करने के लिए, उसको अचीव करने के लिए और रिक्वायर्ड डिलीवरेबल्स को क्रिएट करने के लिए, ठीक है। या फिर किसी काम को प्रोजेक्ट टीम के द्वारा ऐसे डिवाइड करना कि हमें प्रोजेक्ट के ऑब्जेक्टिव्स अचीव हो जाएं और जो भी चीज़ हम उस प्रोजेक्ट से पाना चाहते हैं वो पालें, उसको हम बोलते हैं W B S, work breakdown structure. समझ में आ गया। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स की तरफ और यहाँ हम बात करेंगे कि हर एक W B S level, W B S में बहुत सारे लेवल्स होते हैं जो हम जानेंगे। जैसा कि हमने बताया ना, program, work packages, work unit, task, ये सारे एक लेवल हैं, ठीक है। तो हर WBS लेवल एक नया और बेहतर डिटेल डेफिनेशन किसी काम का रिप्रेजेंट करता है, जिससे वो प्रोजेक्ट कंप्लीट होता है, ठीक है। तो मान लीजिए टास्क है, वर्क यूनिट है, वर्क पैकेज है, प्रोग्राम है, ये सारी चीजें लेवल हैं, ठीक है। तो सबसे नीचे जो लेवल है वो कौन सा है? वो है वर्क यूनिट, उसके बाद है वर्क पैकेज, उसके बाद है टास्क, उसके बाद है प्रोग्राम। और इन सभी के पास डिटेल्ड डेफिनेशन है, उनके, उनसे रिलेटेड जो भी काम है। मान लीजिए कि वर्क यूनिट को आपने डिफाइन करा है, उसको वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर के द्वारा उसको तोड़ा है अगर आपने, तो जो वर्क यूनिट है उसका भी तो एक अपना डेफिनेशन होगा, उसका भी तो एक अपना मतलब होगा, तो ही आपकी टीम उस पर काम कर रही है। और जैसे ही उसको पूरा किया जाए तो अपने आप उसका जो पेरेंट है उसका ऑब्जेक्टिव फुलफिल हो जाता है। देखिए, किसी भी चीज़ को आप बहुत सारे छोटे-छोटे चंक्स में डिवाइड कर देंगे और उनको पूरा करेंगे एक-एक करके, तो अपने आप आपका बड़ा काम पूरा हो जाएगा। कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो जो भी हमने चंक्स डिवाइड करे हैं, जो भी काम को हमने छोटे-छोटे कामों में डिवाइड करा है, उनका एक अपना डिटेल डेफिनेशन होता है, बेहतर डेफिनेशन होता है, ताकि हम उस पर काम कर सकें और प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर सकें। तो जब आप छोटे-छोटे चीज़ों पे काम करेंगे तो सारे मिलके एक बड़ा काम तो होता ही है। तो अपने आप जब सारे लेवल पे काम हो गया है बॉटम लेवल पे, तो अपने आप जो टॉप लेवल है उसका काम हो जाएगा, अपने आप ऑटोमेटिक हो जाएगा, क्योंकि आपने उसको छोटे-छोटे भाग में डिवाइड करा है, सब पे आप काम कर रहे हो, तो ऑटोमेटिकली ऊपर वाला अपने आप पूरा हो जाता है काम। इसका जो लास्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है वो ये है कि WBS structure must be constructed in a way that each new level in the hierarchy includes all the work needed to complete its parent task. जैसे कि हमने बताया, प्रोजेक्ट को हम डिवाइड करते हैं प्रोग्राम्स में, प्रोग्राम्स को डिवाइड करते हैं हम टास्क में, टास्क को डिवाइड करते हैं वर्क पैकेजेस में, वर्क पैकेजेस को डिवाइड करते हैं वर्क यूनिट में, ठीक है। इतना आपको समझ में आया। तो कहीं ना कहीं प्रोजेक्ट का जो, उसको अगर हम पेरेंट मानते हैं तो उसका चाइल्ड क्या हुआ? उसका चाइल्ड हुआ अपना प्रोग्राम। प्रोजेक्ट अगर पेरेंट है तो प्रोग्राम उसका चाइल्ड हुआ, प्रोग्राम अगर पेरेंट है तो उसका चाइल्ड हुआ टास्क, टास्क अगर पेरेंट है तो टास्क का जो चाइल्ड हुआ वो क्या हुआ, उसको हम बोलेंगे वर्क पैकेज, और वर्क पैकेज का चाइल्ड होगा वर्क यूनिट। तो कहीं ना कहीं प्रोजेक्ट का जो गुण है वो सारी चीजें प्रोग्राम में आएगा। प्रोजेक्ट का जो जितने भी टास्क चाहिए हमें प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए, वो सारे टास्क इंक्लूडेड होंगे प्रोग्राम के अंदर। प्रोग्राम को जब हम टास्क में डिवाइड करते हैं तो सारे काम डिवाइड हो जाते हैं टास्क के अंदर, और वो सारी चीज़ें होती हैं जो मिलके एक प्रोग्राम पूरा करते हैं और प्रोग्राम मिलके प्रोजेक्ट बनाता है। ठीक वैसे ही बॉटम लेवल तक आते आते तो कहीं ना कहीं जो नीचे वाला लेवल है वर्क यूनिट, उस पर अगर अच्छे से काम हो तो वर्क पैकेज, टास्क और प्रोग्राम और प्रोजेक्ट, इन सब के काम पूरा हो जाते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब यही है, और डब्ल्यू बी एस स्ट्रक्चर का जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो यही है कि डब्ल्यू बी एस में जब हम किसी वर्क को ब्रेक डाउन करते हैं तो जो सबसे बॉटम लेवल होता है उसमें ये सारी चीजें होनी चाहिए कि इनको कंप्लीट करने के बाद प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाए। ऐसा ना हो कि हम छोटे-छोटे लेवल पे सबको कंप्लीट कर रहे हैं और पता चला कि प्रोग्राम ही कंप्लीट नहीं हुआ या प्रोजेक्ट ही कंप्लीट नहीं हुआ, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें जो एक प्रोजेक्ट से चाहिए वो वर्क यूनिट पे ही होनी चाहिए, क्योंकि हमने उसको डिफाइन करा है, उसको तोड़ दिया है, उसको वर्क ब्रेकडाउन कर दिया है, ठीक है। होप कि आपको समझ में आ गया होगा। नहीं आया तो एक एग्जाम्पल देखते हैं। उससे पहले थोड़ा सा फैक्ट हम जान लेते हैं कि वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर एक रोड मैप जैसा होता है जो कि टीम को गाइड करता है, यानी कि प्रोजेक्ट टीम को गाइड करता है कैसे कंप्लीट करना है प्रोजेक्ट को। यहाँ इस इमेज को ध्यान से देखिए, क्योंकि ये आप समझ गए तो आप डब्ल्यू बी एस को समझ गए, और आई होप कि आगे भी आपने समझ लिया होगा, पर यहाँ पे आपको दोबारा रिकॉल करवा रहा हूं मैं, ठीक है। यहाँ सबसे ऊपर प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट को हमने डिवाइड करा है दो फेजेस में, फेज और फेज। तो मान लीजिए इसको फेज वन बोलते हैं, इसको फेज टू बोलते हैं, ठीक है। फेज वन को हमने तीन वर्क पैकेजेस में डिवाइड करा है और फेज टू को दो वर्क पैकेजेस में। अब वर्क पैकेजेस को हमने एक्टिविटीज में डिवाइड करा है, ठीक है। हर वर्क पैकेज के अंदर कुछ एक्टिविटीज होते हैं जो कंप्लीट होंगे तो वर्क पैकेज का काम कंप्लीट होगा, और जैसे ही इन तीनों वर्क पैकेज के एक्टिविटीज कंप्लीट होंगे वैसे ही फेज कंप्लीट हो जाएगा, फेज वन। फिर हम फेज टू का देखेंगे, फेज टू के वर्क पैकेजेस के एक्टिविटीज जैसे ही कंप्लीट होंगे तो फेज टू का जो काम है वो कंप्लीट होगा, और जैसे ही फेज वन फेज टू का काम कंप्लीट होगा प्रोजेक्ट अपने आप कंप्लीट हो जाएगा। और यही तो हम कैरेक्टरिस्टिक्स में पढ़ रहे थे, ठीक है। मतलब कुछ ऐसा नहीं हो कि यहाँ एक्टिविटीज में छूट जाए और यहाँ छूटेगा तो उसका असर सीधा प्रोजेक्ट पे पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि एक्टिविटीज में छूटेगा तो वर्क पैकेज अधूरा रह जाएगा, वर्क पैकेज अधूरा रहेगा तो फेज अधूरा रहेगा, और फेज अधूरा रह गया तो प्रोजेक्ट अधूरा रह जाएगा। समझ गए? अब हम बात करते हैं कुछ तरीकों की जैसे हम डब्ल्यू बी एस स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। वो कौन से रास्ते हैं, वे हैं जिससे हम डब्ल्यू बी एस को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। चलिए, हमने काम को तो बांट लिया, डिवाइड कर लिया, लेकिन उसको रिप्रेजेंट कैसे करना है ये भी तो जानना है। तो कुछ तरीके हैं और मेनली चार तरीके हैं अपने पास जो हम देखने वाले हैं। सबसे पहला और जो कि बहुत ही कॉमन है, डब्ल्यू बी एस स्प्रेडशीट। आप एक्सेल सीट या स्प्रेडशीट आपको पता होगा क्या होता है, उसके अंदर भी डब्ल्यू बी एस को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। उसके अलग-अलग डिफरेंट फेजेस के अलग-अलग कॉलम रॉ बना सकते हैं, उसके अलग-अलग टास्क को उसमें दर्शा सकते हैं, उसके डिलीवरेबल्स को उसमें नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। कैसे करते हैं ये अलग तरीका है और ये अलग वीडियोज में आप जानेंगे, ठीक है। और अगर आपको ज़्यादा जल्दी है तो आप सर्च कर सकते हैं कि एक्सेल में कैसे वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर को शो कराते हैं, रिप्रेजेंट कराते हैं, ठीक है। तो एक स्प्रेडशीट की मदद से भी हम उसको रिप्रेजेंट करा सकते हैं, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं। दूसरा है W B S flow chart. Flow chart आप सभी को पता होगा कि क्या होता है, ठीक है। और फ्लो चार्ट के बारे में मैं यहाँ डिस्कस नहीं करूंगा, बस इतना बोलूंगा कि आप साइड वाले इमेज को देख के अंदाजा लगा सकते हैं। तो फ्लो चार्ट की मदद से भी हम डब्ल्यू बी एस को रिप्रेजेंट करते हैं एक डायग्रामेटिक वर्क फ्लो के रूप में, ठीक है। और सबसे ज्यादा डब्ल्यू बी एस का जो एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेगा वो फ्लो चार्ट के अंदर होता है, क्योंकि ये चीजें बहुत जल्दी समझ में आती हैं। और सबसे ज्यादा सॉफ्टवेयर मैनेजमेंट में, I mean software project management के अंदर W B S flow chart का बहुत ही ज्यादा यूज होता है। खैर अभी तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर आ गए हैं।
तीसरा जो तरीका है वो है डब्ल्यू बी एस लिस्ट, यानी कि आप डब्ल्यू बी एस के जितने भी फेजेस हैं, टास्क हैं, उन सभी को लिस्ट कर दो और उसके सब टास्क को लिस्ट कर दो वहाँ पे। और ये बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड अप्रोच है डब्ल्यू बी एस को क्रिएट करने का, रिप्रेजेंट करने का। आप इमेज में देख पा रहे हो कि इसमें सिंपली एक लिस्ट बना दिया गया है जिसके अंदर प्रोजेक्ट के टास्क, सब टास्क को डिफाइन किया गया है, ठीक है। और उसके बाद आता है चौथा वे जो है W B S Gantt chart. Gantt chart क्या होता है आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो और इसके बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं, आप सिंपली विजिट कर सकते हो। और गैंट चार्ट का मतलब हो गया कि visual representation of work breakdown structure, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आप स्प्रेडशीट के अंदर टाइमलाइन के साथ अपने वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट कर सकते हो कि कब कौन से टाइम में ये वाला फेज खत्म हुआ, कौन से टाइम में ये वाला टास्क खत्म हुआ, कौन से टाइम में ये वाला वर्क यूनिट खत्म हुआ। और दोस्तों मैंने जैसा आपको बताया कि वर्क यूनिट, फेजेस, टास्क, ये सारी चीजें अलग-अलग लोगों के कॉन्सेप्ट से बदल सकता है, लेकिन कॉन्सेप्ट सेम रहेगा। डिफाइन हम वैसे ही करेंगे, कोई उसको फेज बोलता है, कोई उसको प्रोग्राम बोलता है, कोई कुछ और बोल सकता है, ठीक है। तो बस आपको कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना है कि जो सबसे छोटा वाला यूनिट है वो क्या होगा, वर्क पैकेज क्या होगा, टास्क क्या होगा, प्रोग्राम क्या होगा, ठीक है। ये सारी चीजें माइंड में रखिएगा। गैंट चार्ट के अंदर स्प्रेडशीट और टाइमलाइन दोनों मिल जाता है एक साथ। और गैंट चार्ट के लिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं जो रिप्रेजेंटेशन में मदद करती हैं और किसी भी वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर को बनाने में, रिप्रेजेंट करने में काफ़ी यूजफुल होते हैं, ठीक है। और उनका यूजर इंटरफेस भी काफ़ी अच्छा होता है। वो चीज़ें हम आपको बाद में किसी और वीडियो में बता देंगे। गैंट चार्ट की मदद से आप अपने टास्क डिपेंडेंसीज और उसके प्रोजेक्ट माइलस्टोन को भी दर्शा सकते हैं उस स्प्रेडशीट और उस गैंट चार्ट के अंदर, ठीक है। तो होप कि आपको ये चारों तरीके समझ में आओगे। अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है और आप उसके बारे में ज़्यादा समझना चाहते हैं तो यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस हैं, आप इंटरनेट पे सर्च कर सकते हैं। और अगर आपको मुझसे समझना है तो कमेंट कर दीजिएगा, पर मुझे थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि मैं कोई भी चीज़ ऐसे ही नहीं समझाऊंगा, मैं आपको एग्जाम्पल दूंगा और उसके बाद समझाऊंगा। और मैंने यहाँ पे इमेज डालने की कोशिश करी थी और मे बी उससे आपको कुछ थोड़ा सा समझ में आया हो देख के, नहीं आया है तो कमेंट कर देना या फिर सर्च कर लेना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और सुनो, प्लेलिस्ट फॉलो कर रहे हो तो अच्छी बात है, नहीं कर रहे हो तो जाके कर लो, क्योंकि Project Management या प्रोजेक्ट से रिलेटेड वीडियोस जब आप एक सीक्वेंस में देखते हो तो आप सारे इस टॉपिक्स को अच्छे से समझ पाते हो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।